लोक गायिका शारदा सिन्हा के हेल्थ अपडेट को लेकर एक बड़ी जानकारी सामने आ रही है। ये खबर सामने आ रही है कि उनके ऑक्सीजन लेवल में लगातार गिरावट है, जिसकी वजह से उन्हें एक बार फिर Ventilator पर रखना पड़ा है और ये जानकारी उनके बेटे ने ही दी है। लोक गायिका शारदा सिन्हा जो कि दिल्ली के aiims में भर्ती हैं, उनका इलाज चल रहा है। पच्चीस अक्टूबर को उन्हें भर्ती करवाया गया था। सत्ताईस अक्टूबर को शारदा सिन्हा के बेटे अंशुमन सिन्हा ने ये जानकारी दी थी और फिलहाल उनकी स्थिति एक बार फिर बिगड़ गई है, जिसके बाद उन्हें Ventilator सपोर्ट पर रखा गया है। देर रात अंशुमन ने सोशल मीडिया पर यह जानकारी साझा की है। साथ ही उन्होंने बहुत ही दुख भरे अंदाज में लिखा है कि इस बार ये सच है, इस बार ये खबर सच्ची है कि माँ Ventilator पर हैं। अभी मैंने कॉन्सेंट साइन किया है, प्रार्थना जारी रखिए। बहुत बड़ी लड़ाई में है माँ, बहुत मुश्किल है, बहुत मुश्किल है और इस बार ये काफ़ी मुश्किल है। बस यही प्रार्थना कीजिए कि माँ इस स्थिति से बाहर निकल जाएं, वो स्वस्थ हो जाएं। उनसे मिलकर आया हूँ। दरअसल उन्हें ये बात बार बार इसलिए लिखनी पड़ी है कि ये सच है, ये रियल अपडेट है, क्योंकि जब से शारदा सिन्हा अस्पताल में भर्ती हैं ये खबर सामने आई, उनके चाहने वालों में चिंता बहुत ज़्यादा है और बड़े सारे लोग ऐसे भी हैं जो अलग अलग गलत गलत बातों को भी फैला रहे हैं, चाहे वो चिंता में फैला रहे हो या किसी भी वजह से। अब भ्रामक बातें भी हो रही हैं सोशल मीडिया पर चर्चा में हैं, जिसकी वजह से अंशुमान ने बीते दिनों लोगों से रिक्वेस्ट की थी कि आप भ्रामक खबरों को न फैलाएं, गलत बातें ना करें। लेकिन इस बार खुद उनके तबीयत के ख़राब होने की, जब वाकई में तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब हो गई, तो ये जानकारी अंशुमन ने ही साझा की और लोगों से अपील की है, Chhathi Maiya से भी उन्होंने प्रार्थना की है कि उनकी मां को स्वस्थ कर दें। इसी बीच प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने फ़ोन पर अंशुमन से बात की और उनकी माँ के बारे में जाना, हालचाल जाना। कई बड़े नेता हैं जो अस्पताल पहुंचकर मुलाकात कर चुके हैं, जिसमें केंद्रीय मंत्री चिराग पासवान भी हैं, अश्विनी चौबे हैं, अब कई बड़े नेता हैं जो फ़ोन पर अब हालचाल जान रहे हैं। आपको बता दें, बीते दिनों ही अंशुमन के पिता बृज किशोर सिन्हा यानी कि शारदा सिन्हा के पति, उनका भी निधन हुआ था। तो परिवार इस वक्त बहुत परेशानी से गुजर रहा है और यही बात अंशुमन कह रहे हैं कि बहुत ही मुश्किल है इस बार आ, ये सब कुछ समल समझना, इसे झेलना, और लोगों से रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि उनकी माँ के स्वस्थ होने की वो कामना करें। लोक गायिका शारदा सिन्हा को बीमारी क्या है इस बारे में भी बता दूं आपको। मल्टीपल मेलोमा बीमारी से वो ग्रसित है। दो हज़ार सत्रह में ये बीमारी डिटेक्ट हुई थी, तब से उनका इलाज चल रहा है और अभी तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब हुई तो उन्हें दिल्ली के aiims में भर्ती कराया गया, ऑन्कोलॉजी मेडिकल डिपार्टमेंट में, जहां उस वक्त डॉक्टर्स की एक टीम है जो लगातार उन पर नज़र बनाए हुए हैं, उनकी निगरानी में जांच चल रही है। डॉक्टर्स भी कह रहे हैं कि जो भी मुमकिन है बेहतर से बेहतर हम इलाज मुहैया करा रहे हैं। लोक गायिका शारदा सिन्हा की उपलब्धियों की बात की जाए तो साल दो हज़ार अठारह में उन्हें पद्म भूषण से सम्मानित किया गया था। उन्हें बिहार कोकिला, भोजपुरी कोकिला, कई और सम्मान से भी नवाजा गया है। भिखारी ठाकुर सम्मान, बिहार गौरव, बिहार रत्न, मिथिला विभूति समेत कई सम्मान से वो नवाजी गई हैं, सम्मानित की गई हैं। भोजपुरी, मैथिली, मगही संगीत में उनका बहुत बड़ा योगदान है और बिहार में पारंपरिक संगीत को अगर घर घर तक पहुंचाया किसी ने, लोकप्रिय बनाया, तो उसमें सबसे बड़ा नाम शारदा सिन्हा का ही आता है। छठ का महापर्व हो या विवाह हो, बिहार झारखंड से जुड़े लोगों के घरों में बिना शारदा सिन्हा के आवाज़ के ये पर्व, ये त्यौहार संपन्न ही नहीं होते हैं। और एक बार छठ के मौके पर फिर शारदा सिन्हा का जिक्र हो रहा है, लेकिन इस बार उनके गाने को लेकर कम, उनके स्वास्थ्य को लेकर जिक्र ज़्यादा है, उनकी चिंता ज़्यादा है। शारदा सिन्हा अस्पताल में भर्ती हैं। हम सभी यही प्रार्थना कर रहे हैं कि वो जल्द से जल्द स्वस्थ हो जाएं। और आपको बता दें कि हाल ही में एक और गाना, जब वो अस्पताल में भर्ती थी तभी एक और गाना रिलीज़ हुआ जो कि अंशुमन ने रिलीज़ किया है, शारदा सिन्हा के बेटे ने। और इस गाने के बोल इस तरह से हैं: दुखवा मिटाई Chhathi Maiya, रउए आसरा हमार, सबके पुरवेल मनसा हमरो सुनली पुकार। ये गाना भी लोगों को, ये गीत भी बहुत पसंद आ रहा है। लेकिन शारदा सिन्हा स्वस्थ हो जाएं, सबके मन में यही कामना, यही प्रार्थना सबसे ज़्यादा है। Chhathi Maiya से सभी लोग प्रार्थना कर रहे हैं जो शारदा सिन्हा की आवाज़ को सुनकर बड़े हुए हैं कि Chhathi Maiya उन्हें तुरंत और जल्द स्वस्थ करें।